हेलो गाइस, स्वागत है आपका number system की सीरीज में, जहां पर हम आज डिस्कस कर रहे हैं types of basic types of number system. Previous lecture में दोस्तों हमने number system का introduction, उसका basic concept डिस्कस कर लिया था। अगर आपने प्रीवियस लेक्चर को नहीं देखा है तो एक बार उसे जरूर रेफर कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आज हम देखेंगे कि कुछ basic types of number system क्या होते हैं और उनके concept क्या होते हैं। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। तो बेसिकली दोस्तों हमारे पास चार टाइप के basic number system होते हैं। एक होता है हमारा decimal, फिर होता है हमारा binary, octal और then hexadecimal. अब दोस्तों ये number system हमारे होते क्या है? तो decimal number system दोस्तों हमारा वो number system होता है जो हम डेली लाइफ में, रूटीन लाइफ में यूज करते हैं। Decimal number system का दोस्तों जो base होता है वो टेन होता है। binary, अब decimal number system दोस्तों जो अब base इसका टेन होता है, इसका मतलब इसकी जो range की बात करूं मैं कि इसमें number of कितने डिजिट आ सकते हैं, तो वो आते हैं जीरो से लेके नाइन के बीच के। ये दोस्तों हमारा क्या होता है, decimal number system होता है। फॉर एग्जाम्पल के लिए जैसे कि मैं बात करूं two nine six seven base ten, तो ये दोस्तों हमारा क्या हो गया, ये हमारा एक decimal number system का एग्जाम्पल हो गया। यहाँ पे हम कह सकते हैं two thousand nine, nine hundred sixty seven एक नंबर लिखा है। अब देख, देख सकते हैं दोस्तों कि ये जो भी मैंने नंबर बनाया है ये कॉम्बिनेशन of क्या है, जीरो टू नाइन डिजिट, है ना। ये दोस्तों चेक करने के लिए कि हमारा जो क्वेश्चन है वो वैलिड है कि नहीं है, या फिर जो हमने नंबर लिखा है वो वैलिड है कि नहीं। base टेन है तो इसका मतलब क्या हो गया, इसकी range जो होगी, मतलब इसमें जो हम डिजिट यूज करेंगे वो जीरो से लेकर नाइन के बीच के करेंगे। इसी तरह दोस्तों अगर मैं बात करूं binary number system की, तो binary number system जो दोस्तों होता है वो हमारा base टू को फॉलो करता है। base टू को फॉलो करता है, इसका मतलब इसकी अगर मैं range की बात करूं तो इसकी range होगी वो दोस्तों जीरो से लेके वन के बीच की होगी। मतलब अगर मैं एग्जांपल के लिए बात करूं तो सपोज मैंने लिखा one zero one one zero one, तो इस तरीके से दोस्तों जो है हम binary number system को रिप्रेजेंट करते हैं। यहाँ पे आप देखिए दोस्तों जो मैंने नंबर लिखा है वो नंबर जो है वो कॉम, वो क्या है, जीरो से लेके वन तक के बीच में जितने भी हमारे डिजिट होते हैं, जो कि बेसिकली दो ही डिजिट बच रहे हैं, एक जीरो और एक वन, तो दोस्तों उन्हीं डिजिट के कॉम्बिनेशन से ये नंबर बना हुआ है। तो ये हमारा क्या होता है, binary number system होता है। आगे की बात करें दोस्तों तो अगला आता है हमारा क्या, octal. octal जो है दोस्तों उसका जो base होता है वो एट होता है। इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों, इसका मतलब ये हुआ कि इसकी अगर मैं range की बात करूं तो इसकी range कहां से कहां तक होगी, जीरो से लेके सेवन तक होगी। हमेशा दोस्तों जो range होती है वो base से एक माइनस होती है। जैसे यहाँ base टेन था तो range जीरो से लेके नाइन थी, यहाँ base टू था तो range जीरो से लेके वन थी, यहाँ base एट है तो range कहाँ होगी, जीरो से लेके सेवन होगी। फॉर एग्जाम्पल के लिए दोस्तों जैसे मैंने लिखा वन फोर सिक्स थ्री और base मैंने क्या लिख दिया एट। तो दोस्तों ये जो मेरा number system, ये जो मैंने डिजिट लिखे हैं या ये जो मैंने नंबर लिखा है, ये नंबर मैंने octal फॉर्म में लिखा है। क्यों? क्योंकि इसका base एट है। हमेशा दोस्तों base से ही हम पता करते हैं कि कौन सा ये, ये किस number system में लिखा हुआ है। इसका base एट है तो ये किस number system में लिखा हुआ है, ये octal में लिखा हुआ है। range चेक करें तो इसके अंदर जो भी डिजिट है वो सारे सारे डिजिट जो है वो जीरो से लेके सेवन के बीच के हैं। इसका मतलब ये जो ये जितने भी डिजिट जो भी मैंने इसके अंदर नंबर लिखा है वो कॉम्बिनेशन of जीरो टू सेवन है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तो अगला हमारा आता है जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसको हम बोलते हैं octal, तो सॉरी hexadecimal. तो hexadecimal की दोस्तों जो range होती है वो क्या होती है, वो सिक्सटीन होती है। और सॉरी जो base होता है इसका वो base सिक्सटीन होता है। इसका मतलब इसकी अगर मैं range की बात करूं दोस्तों तो range इसकी कहां से होगी, जीरो से लेके फिफ्टीन इसकी range होगी। जैसे फॉर एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ पे लिखा, यहाँ पे मैंने क्या लिखा वन जीरो एट सिक्स। तो दोस्तों ये जो है मेरा ये नंबर कैसा है, hexadecimal में मैंने लिखा हुआ है। अब दोस्तों यहाँ पर hexadecimal में जब भी मैं नंबर को लिखता हूं तो एक प्रॉब्लम आ जाती है। देखो मैंने यहाँ पे क्या लिखा है, वन जीरो एट सिक्स लिखा है, पर सपोज अगर मैंने वन जीरो ना लिख के मैंने टेन लिखा होता तो कंप्यूटर कंफ्यूज रहता है वन जीरो में और टेन में, क्योंकि दोनों को एक जैसे ही लिखते हैं। जैसे वन जीरो लिखा है, मैं अगर इसको टेन लिखना चाहूं तो टेन भी मैं ऐसे ही लिखूंगा। तो दोनों केस में अब ये सपोज ये हमारा टेन हो गया, ये सपोज वन और जीरो हो गया, तो दोनों ही केस में दोस्तों जो नंबर मेरा वो एक जैसा है लिखा हुआ है। तो इस केस में system जो है वो कंफ्यूज हो जाता है कि वन जीरो लिखा है कि टेन लिखा है। तो hexadecimal में दोस्तों हम जीरो से लेकर नाइन तक तो हम रिप्रेजेंटेशन सेम करते हैं, लेकिन जैसे ही नाइन के ऊपर जाते हैं तो रिप्रेजेंटेशन में हम थोड़ा सा चेंज कर देते हैं। मतलब अगर आपको टेन लिखना है तो हम उसको टेन ना लिख के हम उसको क्या लिखेंगे, ए लिखेंगे। आपको इलेवन लिखना है तो उसको इलेवन ना लिख के हम कैपिटल बी, ट्वेल्व लिखना है तो कैपिटल सी, थर्टीन लिखना है तो कैपिटल डी, फोर्टीन लिखना है तो कैपिटल ई, और दोस्तों अगर फिफ्टीन लिखना है तो कैपिटल एफ। तो इस तरीके से जो है दोस्तों हम hexadecimal में नंबर को रिप्रेजेंट करते हैं। मतलब जीरो से लेकर नाइन तक में तो कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि वहां तो सिंगल डिजिट है, लेकिन जैसे ही डबल डिजिट में आएंगे, जैसे कि मुझे टेन लिखना है तो आप टेन अगर आप लिखोगे तो जैसे अगर आप टेन लिखोगे तो टेन को हम system वन जीरो भी पढ़ सकता है, तो वो डिफ्रेंशिएट कैसे करेगा। तो जब भी आपको टेन लिखना हो तो आप टेन ना लिख के आप उसकी जगह क्या लिखोगे, कैपिटल ए लिखोगे। तो system को जब भी कैपिटल ए मिलेगा वो समझ जाएगा कि वहां पे क्या लिखा है, टेन लिखा है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मुझे ये नंबर लिखना था तो इस नंबर को मैं जैसे दोस्तों जैसे मुझे ये लिखना था, है ना, तो ये तो जो है वन जीरो ही लिखा है, पर ये जो मैंने टेन लिखा था तो जैसे मुझे ये नंबर लिखना है तो मैं इसको इस तरीके से लिखूंगा। जैसे टेन को लिखना है तो मैं ए एट सिक्स इस तरीके से जो है दोस्तों मैं इसको रिप्रेजेंट करूंगा। तो ए मीन्स क्या है, टेन है। तो दोस्तों इस तरीके से जो है हम hexadecimal में किसी नंबर को लिखते हैं। दोस्तों उम्मीद कर रहा हूं आपको ये चीज क्लियर हो रही होगी।
अब देखो दोस्तों, क्वेश्चन ये आता है कि हम अब ये मैंने number system पढ़ तो लिए, अब इन हर एक number system को जो है मैं अब इसमें हर एक number system से दूसरे number system में कन्वर्जन मैं यहाँ पे डिस्कस करूंगा अगले lecture में कि मैं एक नंबर से दूसरे number system में कन्वर्ट क्यों करता हूं। मुझे, तो दोस्तों क्वेश्चन आता है कि कन्वर्जन क्यों रिक्वायर्ड रिक्वायर्ड है, conversion from one number system to from one number system to another. एक number system से दूसरे दूसरे number system में मुझे कन्वर्जन डिस्कस करना है कि कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो क्वेश्चन आता है कन्वर्ट करते क्यों हैं। तो देखिए दोस्तों, decimal number system जो है दोस्तों वो किसको समझ आता है, वो ह्यूमन को समझ में आता है, क्योंकि हमने हमेशा से जो भी नंबर लिखे हैं वो टेन के फॉर्म में लिखे हैं ना, हमेशा हम ये नंबर लिखते हैं। पर कंप्यूटर जो है उसे स्टोर किसमें करता है, उसे binary में करता है या अदर number system में करता है। कंप्यूटर जो है वो decimal number system नहीं समझता है। तो जब भी आप कुछ भी डेटा स्टोर करते हो तो स्टोर आप जब भी हम कोई डेटा स्टोर करते हैं तो उसे हम किस फॉर्म में देंगे। सपोज मैंने उसको मैंने सपोज मैं मुझे स्टोर करना, मुझे 49 स्टोर करना है ये 10 के फॉर्म में। तो दोस्तों आपने 49 एंटर किया तो क्या system 49 स्टोर करेगा? जी नहीं, वो क्या करेगा, वो 49 को कन्वर्ट कर देगा किसमें, binary में। क्यों? क्योंकि वो binary के फॉर्म में डेटा को स्टोर करेगा। तो इसीलिए मुझे 49 से binary में, 49 को मैं binary फॉर्म में क्या लिखूंगा वो मुझे कन्वर्जन आना चाहिए। उसके बाद क्या हुआ दोस्तों, binary में उसने कन्वर्ट तो कर दिया, उसके बाद सपोज आप उस डेटा को बाद में देखना, वापस से देखना चाहते हो तो कंप्यूटर क्या करेगा, उसी binary को वापस से कन्वर्ट किसमें करेगा, decimal में, और फिर आपको वो चीज रिप्रेजेंट कर, दिखा देगा। तो इसका मतलब क्या हुआ, decimal से कोई नंबर है उसे binary में कैसे कन्वर्ट करते हैं वो हमें आना चाहिए, और दूसरी चीज उसी binary नंबर को मैं वापस से decimal में कैसे कन्वर्ट करता हूं वो भी हमें आना चाहिए। तो दोस्तों ये हमारे कन्वर्जन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है कि मैं decimal से binary, octal या hexa में कैसे जा सकता हूं, और दूसरा चीज hexa, octal या binary से decimal में कैसे आ सकता हूं। तो दोस्तों अगले lecture में हम हर एक number system का कन्वर्जन डिस्कस करेंगे, देखेंगे कैसे एक number system से दूसरे number system में मैं डेटा को कन्वर्ट कर सकता हूं, ये हम देखेंगे अगले lecture में। तो दोस्तों अगर आपको आज का lecture हमारा समझ आया तो प्लीज video को लाइक कीजिए, लाइक करने के साथ दोस्तों इसको आप अपने दूसरे दोस्तों के साथ इसको शेयर भी कीजिए। और दोस्तों अगर आप channel पर नए हो, अभी तक आपने channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों वहां पर बेल आइकन बन गया आएगा, उसे भी दबाइए, ताकि जब भी मैं न्यू video अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों अगले video में, जहां पर हम डिस्कस करेंगे एक number system से दूसरे number system में कन्वर्जन। तब तक के लिए नमस्कार।